आपको और आपके परिवार को स्वतनतरता दिवस की धेर सारी शुपकामना है आज हम बना रहें मोती चूरू लड्डू मैं जबी स्कूल जाती थी इंडिपेंडेंडेंस जी पे तो हमें मोती चूरू के लड्डू मिलते थे स्कूल से मुझे इतना शौक था इने खाने का तो आज हम घर में बना रहें एक दम परफेक्ट तरीके से एक एक बूंदी खिली खिली बनेगे ये मोती चूर लड्डू से आपको मजा जाएगा सिर्फ एक कटोरी बेशन से हम लड्डू बना के तयार कर लेंगे बहुती सौफ और इदम रसी रहे तो चलिए बनाना शुरू करते हैं सबसे पहले गोल बना के तयार कर लेंगे इसके लिए मैंने यहां पर लिया है एक कटोरी बेसन सारे नाप आप एक कटोरी से लें तो आप कोई भी कटोरी फिक्स कर लें यहां पर मैंने साधा बेसन लिया है आप चाहिए थोड़ा सा बॉम्बे बेसन भी यूज कर सकते हैं इ तो आप दो चम्मच करके इसे पानी आड़ कर सकते हैं ताकि वह एकदम पतला ना हो जाए मैंने आप पे थोएसा पानी और आड़ किया है तीन से चार बड़े चम्मच और मैं अच्छे जब आप इसे विस्क करूंगी ध्यान रखें कोई भी लंस नहीं होने चाहिए हमारे ब पानी लगा यह माप मैंने कटोरी से किया है कोई भी काप मेजरमेंट भी यूज कर सकते हैं जो मैं आपको साथ मेजरमेंट साज शेर करें हूँ इससे टोटल चौदा लड़ू बने थे और आप मानके चले एक किलो लड़ू के आरांड बनते हैं इससे आपको मजा आ जाए भर लिया है घी के साथ में आप यहाँ पर ऑईल भी यूज कर सकते हैं पर घी से बहुत अच्छे लगते हैं यह बूंदी के लड़ू और मजा आ जाएगा एक तरफ में आपको सेटप दिखा देती हूँ मैं आपको एक कोठी रखी है जो थोड़ से कड़ाई से उची है हा बैटर डाल सकते हैं और उसे यूज कर सकते हैं जारे को आसे कोठी के उपर हम रखेंगे और ऐसे हम थोड़ा से प्रेस करेंगे इससे जो हमारा घोल है वह बहुत इजी ली कड़ाई में आ जाएगा और साथी में हमारी एकदम एक साइस की बूंदी बनके तयार हो जाएग देखिए मेरा बैटर एकदम पॉर्फेक्ट है पोरिंग कंसिस्टेंसी का है गी अच्छे से गरम हो गया हम बैटर डालेंगे एक तरफ से कल्ची से मम्मे उपर से बैटर डाल रही है और मैं यहाँ पर जारी है उससे पकड़े खड़ी हूँ और जारी को अच्छे से टैप इसी तरह से बूंदी को लड़ू बनाना बहुत अच्छा रखता है आपको का सकता है मुझे कमेंट से जरूर बताएं और सारी बूंदी को हम एक प्लेट में निकाल लेंगे आपको कोई पेपर नापके या फिर कुछ भी रखने की जरुवत नहीं है इसका जो एक्सट्रा घ नहीं बनेगी नीचे की तरफ से जो हमारा जारा इसको भी साफ करते चले इसे दो से तीन मिनिट के लिए हम फ्राइ करेंगे बस हाई फ्लेम पे जब तक इसका जो कलर है वो तो ऐसे गोल्डन हो जाए अपकी जो बूंदी एकदम क्रिस्पी और कलारी हो जाए अब यह बूंदी एकदम मोती जैसी बनेगा और मजाज आएगा आपको जरूर ट्राय करें यह रेसिपी मैंने इस तरह से सारी बूंदी को फ्राय करके रख लिया है कुछ भी नहीं करना है आपको बस ध्यान रखना इस चीज का कि आपकी जो बैटर है वो पोरिंग कंसिस्टेंसी क त्यार कर ली है दूशी तरफ जो जहारा है उसे हम टाप करते रहेंगे कोठी के ऊपर रखके अब यहां पर एक कोठी रख सकते हैं या फिर एक बड़ा बरतन रख सकते हैं जो भी आपके पास अविलेबल है उससे आप रखे इसे मैं आप एक साइड में रख लिया है चाशनी बनानी है इस बात का आपको ध्यान रखना है अगर आप एक तार की चाशनी बना लेंगे या चाशनी आपकी बहुत कड़क होगी तो आपके लड़ू भी बहुत कड़क बनेंगे अट दे एंड हम एकदम नरम और मुह में घुलने वाले लड़ू चाहिए इसलिए मैं ऐसे बना रही हूँ अच्छे से मेल्ट करेंगे हमें पहले शुगर को यहाँ पर हाय फ्लेम पर इसमें हमें डला है तो ऑरेंज फूड कलर यह डालना ऑप्शनर है आप चाहें तो केसर यूज़ कर सकते हैं या पिर आप कंप्लीटली फूड कलर और केसर दोनों स्किप कर दें ऐसी भी आपके लड़ू बहुत अच्छे बनके तयार होते हैं अब देखेंगे आप दो मिनिट के बाद जो मारी चाशनी है वह अच्छे से तयार हो चुकी है देखें कुछ इस तरी के सा टेक्षर चाहिए हमको एकदम चिप-चिपी है ना यह आप तार जुड रह जब तक बूंदी है वह अच्छी से कोट हो जाए पूरी चाशनी के अंदर और साती में पूरा सिरप को सोक कर लें अच्छा तरह से एकदम रसीली बूंदी बन जाएगी हमारी और यहां पर आपको कोई भी विजिबल चाशनी नहीं दिखेगी तब तक हम इसे कुक करना है यहां पर कोई तार नहीं लेना है आपको इस बात का प्लीज ध्यान रखे अच्छे से कुक कर लें चार से पांच मिनिट के लिए और लो फ्लेम पर और इसे स्टर करते रहें दिरे दिरे आप देखेंगे कि बूंदी काफी सॉफ्ट हो गई है इसने काफी सारे सिरप को अपने पस्तन के ड्राइफ भी आइड कर सकते हैं यहां फिर मगज का बहुत अचा फ्लिवर आता है तो मगज भी आइड कर सकते हैं मेरे पास अभी अविलिबल नहीं था इसलिए मैं आइड नहीं किया है और मैं आपको बहुत सिंपल तरीके से बूंदी के लड़ू बनान हूँ आप कुछ इंपोर्टन टिप्स का ध्यान रखेंगे तो आपको आदी घंटे में एक से डेड किलो बूंदी के लड़ू आराम से बनके तयार हो जाएंगे और आपको मजा आ जाएगा इन्हें खाके इस तरह से आप भगवान को भोग भी लगा सकते हैं अभी आगे गणशतुरती आ रही हैं आप इसे रक्षा बंदन भी बना सकते हैं तो जरूर ट्राइ करें रेसिपी आपको कैसी रगी मुझे कमेंट्स में बताएं और में चानल को जरूर सब्सक्राइब करें बेल आइकन भी दबाएं अगर आपको नोटिफिकेशन चाहिए मेरी कोई भी नई विडियो की देखिए अच्छे से कुख हो चुकी है बूंदी ने सारा शुगर सिरप को सोक कर लिया है अब मैं इस स्टेज में गैस ऑफ कर दूंगी अब हम इसमें डालेंगे यहां पर एक चम्मज घी यह डालना ऑप्शनल है अगर आप तेल के लड़ू बना रह है यह रैसेपी एकदम पर्फेक्ट है जरूर ट्राय करें अब मैं स्टेज में एकदम मार्केट जैसी हलवाई जैसी बनाने के लिए यहां पर आड़ कर रहे हूं एक चम्मत शहद यह डालना कंप्लीटली ऑप्शनल है पर इससे बहुत अच्छी बाइंडिंग मिलती है ल मैंने जो मिक्षर तो थो थंडा कर लिया है इसमें हमें डाल रहे हूं पिस्ता की कत्रन आप अपने पसं के ड्राइफ रूट्स आइड कर लें यहां पर मेंली मगज रहा जाता है तो मगज भी डाल सकते हैं अब जो हमारा मिशनल थो थो थंडा हो चुका है और अभी थो थ इसे शेप दूँगी लड्डू का आप देखेंगे जो चाशनी हो एकदम परफेक्ट और इजीली बाइंड हो रहे हमारे लड्डू इस तरह इस हम सारे लड्डू बनाके तयार कर लेंगे और दी कितने रसीले हैं जो यह मेरे हाथ में है यह तो शुगर से रप बहुत हो स कर सकते हैं और गार्णिश करें पिस्ता की कतरंग के साथ में इस इंडिपेंडेंडेंस दे अपने घर में ते रंगा लहराएं और यह मोती चुरू के लड्डू बनाके जरूर तयार करें मैं जल्दी लोटूंगे एक नई वीडियो के साथ में तब तक के लिए स्टे सेफ और स्टे हल्दी